हेलो फ्रेंड्स, मैं रागिनी और आज हम सीखेंगे ब्राइडल लहंगे की ब्लाउज की कटिंग और सिलाई। तो देखिए फ्रेंड्स, इस ब्लाउज को मैं चौंतीस से दो, बत्तीस दोनों साइज में आपको समझाऊंगी। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, लहंगे के ब्लाउज में जो प्रॉब्लम आपको होते हैं, गले की चौड़ाई कम करनी है, ब्लाउज की लंबाई कम करनी है, सारा चीज मैं एक एक करके क्लियर करूंगी। और ये वाला ब्लाउज मैं पैडेड ब्लाउज बना रही हूँ और साइड में चैन लगेगा क्योंकि इसका जो गला है ना, गला का एम्ब्रॉयडरी कट करने पर बैक में हुक अच्छा नहीं लगेगा, इसके लिए मैं इसे साइड में चैन लगा करके बना रही हूँ। तो कटिंग से लेकर सिलाई तक सारा चीज में एक एक चीज आपको अच्छे से समझाऊंगी, इसलिए वीडियो में तक बने रहिए और कुछ नया तरीका सीखिए। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, मुझे ब्लाउज का जो रेडी लंबाई रखना है ना, उससे एक इंच ज्यादा हो रहा है लंबाई, और चौड़ाई भी गला का आप देख सकते हैं काफी चौड़ा दिया हुआ है, आठ इंच चौड़ाई है। तो इसके लिए मैं इसे कम कैसे करूंगी। और यहाँ पे लंबाई साढ़े सोलह इंच में दिया है और मुझे इसे साढ़े चौदह इंच में बनाना है, यानी पंद्रह इंच में बनाना है। तो किस तरह से मैं कटिंग करूंगी कि जो हमारा नीचे का एम्ब्रॉयडरी है वो भी ना कटे और गला का भी एम्ब्रॉयडरी कहीं से ना निकले और एकदम अच्छे से हमारा लंबाई सेट हो जाए और गला का चौड़ाई कम हो जाए। बाजू आप देख सकते हैं, बाजू पर भी एम्ब्रॉयडरी दिया हुआ है। तो यहाँ से जो ना सिलाई है उसको निकाल के अलग अलग कर लेंगे दोनों को। और देखिए बीच से भी इसका भी सिलाई निकाल लेंगे, पूरे पार्ट को अलग अलग कर देंगे। और सबसे पहले हम कटिंग किस पे करेंगे, अस्तर के ऊपर। कभी भी आप किसी भी ब्लाउज को कट करें, नॉर्मल ब्लाउज, लहंगे का ब्लाउज, आपको कटिंग अस्तर के ऊपर ही करनी होती है। तो यहाँ से मैं अस्तर को डबल फोल्ड कर ली हूँ अपने साइज के हिसाब से। तो मैं इसे चौंतीस साइज में बना रही हूँ। तो कपड़े की फोल्डिंग यानी अस्तर की फोल्डिंग हमें कितने में लगानी है, साढ़े दस इंच में लगानी है। तो चलिए यहाँ पे आपको अपने साइज के हिसाब से कपड़े को फोल्ड करना है। मैं इसे साढ़े दस इंच में फोल्ड की हूँ क्योंकि सबसे पहले बैक पार्ट की कटिंग करते हैं। और इस ब्लाउज को मैं प्रिंसेस कट में बना रही हूँ। यहाँ पे देखिए नीचे से एक इंच हम मार्जिन ले लेंगे बैक पार्ट के कटिंग के लिए, क्योंकि बैक पार्ट में एक इंच हम मार्जिन इसलिए लेते हैं कि नीचे कमर पट्टी ज्वाइंट करते टाइम आधा इंच मार्जिन जाएगा और आधा इंच जब हम शोल्डर ज्वाइंट करेंगे तो उसमें जाएगा। मार्जिन को देखिए छोड़ देना है। मार्जिन को छोड़ते हुए जितना आपको रेडी लंबाई रखनी है ब्लाउज को उतना ले लेना है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, कभी भी नॉर्मल ब्लाउज से आधा से एक इंच लहंगे की ब्लाउज की लंबाई आपको बढ़ा के लेनी चाहिए, यानी बढ़ा के बनाना चाहिए। यहाँ से शोल्डर छह इंच ले लेंगे और छह इंच पे एक और मार्किंग कर लेंगे। आर्म होल की लंबाई भी यहाँ से मैं छह इंच ही ले रही हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से लाइन को मिला लेंगे। चौंतीस और बत्तीस दोनों साइज में आपको लहंगे की ब्लाउज का जो शोल्डर है ना छह इंच ही लेना है आपको।
और आर्म होल भी छः इंच ही लेंगे। यहाँ से सीने का चौथाई भाग साढ़े आठ इंच, क्योंकि चौंतीस साइज़ चेस्ट है। आप अपने अगर दूसरे साइज़ का बना रहे हैं तो अपने साइज़ के हिसाब से लीजिएगा। अब देखिए फ्रेंड्स 28 इंच कमर है तो 28 इंच को आपको चार भाग में बांटना है तो सात इंच आएगा। एक इंच कमर के प्लेट के लिए और दो इंच मार्जिन के लिए। मैं लहंगे की ब्लाउज की कटिंग बिल्कुल नॉर्मल तरीके से बताने वाली हूँ, एकदम इजी प्रोसेस होने वाला है, इसलिए वीडियो में एंड तक बने रहिए। बैक पार्ट की जो मार्किंग है ना, यहाँ पे हम कर लिए हैं और आपको अब आर्म होल में कैसे गोलाई देनी है, देखिए यहाँ पे इसका हाफ़ कर लेंगे, यानी इसका सेंटर मार्किंग करेंगे और कॉर्नर से एक इंच दो सूता ले लेंगे। कितना लेना है? एक इंच दो सूता। यहाँ पे अगर आप डेढ़ इंच पे गोलाई देते हैं ना तो फिर यहाँ पे आर्म होल साइड में कपड़ा इकट्ठा होने लगेगा। और देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से गोलाई को चेक करेंगे तो यहाँ पे साढ़े सात इंच आर्म होल की गोलाई आ रही तो चौंतीस साइज़ चेस्ट में साढ़े सात इंच गोलाई एकदम परफेक्ट है। अगर यही आप बत्तीस साइज़ बना रहे तो सात इंच दो सूता आना चाहिए। यहाँ पे देखिए बैक पार्ट को हम कट कर लेंगे और चेस्ट का जहाँ भी मार्किंग है वहाँ छोटा सा आप कट लगा दीजिए। अब देखिए फ्रंट पार्ट में आपको अच्छे से ध्यान देना है, थोड़े से कपड़े को बढ़ा के फोल्ड कर लेना है क्योंकि आगे की साइड में हमें प्रिंसेस कट बनाना है तो उसमें ज़्यादा कपड़ा लगता है। और देखिए बैक पार्ट को ना फ्रंट पार्ट के ऊपर अच्छे से सेट करके रखेंगे, दोनों का फोल्डेड साइड मिला के रख लेंगे। और रखने के बाद से नीचे से एक इंच ऊपर की साइड बढ़ा के ही आपको रखना है। अब एकदम एग्जिट मार्किंग कर लेंगे, यानी बैक पार्ट के बराबर से चारों तरफ़ मार्किंग कर लेंगे। और यहाँ से मैं बैक पार्ट को हटा दे रही हूँ। अब आपको पीछे के पल्ले से आगे के पल्ले में चेंज कहाँ करना है, देखिए लंबाई आपको एक इंच बढ़ा के लेनी है। साइड में एक इंच आर्म होल के साइड बढ़ा लेंगे, आप देख सकते हैं। और यहाँ से एक इंच बढ़ाने के बाद से देखिए कमर के साइड से आपको डेढ़ इंच बढ़ा लेना है चौड़ाई, तो इस तरह से आपको मार्क कर लेना। अगर आप बिना पैड का यानी बिना फोम का ब्लाउज बना रहे हैं तो फिर लंबाई में आप एक इंच से दो सूता कम ही बढ़ाइएगा। यहाँ पे मैं पैडेड ब्लाउज बना रही हूँ, इसलिए लंबाई पूरा एक इंच बढ़ाई हूँ पीछे के पल्ले से। गले की चौड़ाई तीन इंच ले लेंगे, लंबाई साढ़े छह इंच ले रहे हैं क्योंकि हमें छह इंच में गले की लंबाई को रेडी रखना है। अब यहाँ पर आपको एकदम अच्छे से ध्यान देना है कि चौंतीस बत्तीस में टक्स पॉइंट आपको यहाँ पे साढ़े नौ इंच पर ही लेना है। चौंतीस बत्तीस दोनों में आपको साढ़े नौ इंच पे लेना है, यानी जहाँ हम कप ज्वाइंट करते हैं ना, साढ़े नौ इंच पे ज्वाइंट करते हैं। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, आपको ध्यान देना है दोनों साइड में टक्स पॉइंट साढ़े नौ इंच ले लेना है। बत्तीस में साढ़े नौ ले लें और चौंतीस में साढ़े नौ से दो पॉइंट नीचे बढ़ा लें, यानी दस इंच में दो सूता कम। अब चौंतीस में साइड से आपको साढ़े तीन लेनी है और बत्तीस साइज़ में साढ़े तीन से दो पॉइंट कम कर लेना है। देखिए यहाँ पे, यानी तीन इंच दो पॉइंट लेना है। तो मैं चौंतीस साइज़ में बना रही हूँ तो यहाँ से कितना लूँगी, साढ़े तीन इंच लूँगी। तो चौंतीस साइज़ के लिए आपको साढ़े तीन लेना है और नीचे के साइड तीन इंच लेना है। देखिए यहाँ पे तीन इंच लेना है और बत्तीस साइज़ में तीन इंच से दो सूता कम कर लीजिएगा। यहाँ से देखिए डेढ़ इंच पर हम princess cut में सेफ देने के लिए मार्किंग करेंगे। यहाँ पे हम डेढ़ इंच इसलिए ले रहे हैं ना कि कमर के साइड हम डेढ़ इंच बढ़ाए थे, इसीलिए कि वहाँ पर हम कपड़े को कट करके निकाल सकें। अब देखिए यहाँ से ना दो इंच तक बिल्कुल आपको सीधा लेना है, यहाँ से दो इंच तक बिल्कुल सीधा लेना है। अब क्या करना है, इन तीनों पॉइंट्स को मिलाते हुए पहले सेफ देंगे। तो सबसे पहले जो बाहर वाली मार्किंग है ना उसको हम कट कर लेते हैं, उसके बाद princess cut में सेफ देते हैं। cutting यहाँ पे कर लिए हैं और अब आपको देखिए सेफ किस तरह से देना है, जो कि मैं अभी आपको दे के दिखा रही हूँ। यहाँ पे हल्का सा घुमाव देते हुए सेफ दे देना है और अच्छे से पॉइंट को आपको मिलाना है। देखिए किस तरह से मैं मिला रही हूँ। अब जो टक्स पॉइंट है ना वहीं से घुमाव देते हुए डेढ़ इंच पे जो हम मार्किंग किए थे ना वहाँ मिला लेंगे। तो princess cut की शेप देने के बाद से ना जो एक इंच लंबाई हम बढ़ाए थे ना तो आर्म होल साइड से तिरछा करके मिला लेना है। जितना बढ़ाए थे उतना यहाँ से कट कर लेना है तिरछे में। और इस साइड भी आपको आधा इंच तिरछे में कट करना है। अब देखिए फ्रेंड्स princess cut वाले पार्ट को हम यहाँ से कट कर लेंगे। और जहाँ भी आपका टक्स पॉइंट है ना वहाँ पे छोटा सा कट लगा दीजिए, ताकि आप जब भी कप ज्वाइंट करने जाएं तो आपका, देखिए यहाँ पे छोटा सा कट लगा दीजिए। यहाँ पे देखिए princess cut वाले पार्ट की cutting मैंने कर ली है और अब आपको स्लीव की cutting करनी है, यानी बाजू की cutting करनी है। तो मैं यहाँ पे एक ही स्लीव कट कर रही हूँ क्योंकि कपड़ा कम पड़ रहा है। ग्यारह इंच में इसकी लंबाई ली है स्लीव की और लंबाई ग्यारह इंच में लेने के बाद से लाइन को सीधा करेंगे, तीन इंच दो सूता पर इसको डाउन करेंगे और यहाँ से मोहरी ले लेंगे पाँच इंच दो सूता और डेढ़ इंच मार्जिन ले लेंगे। यहाँ से साढ़े सात इंच आर्म होल का गोलाई है उसको ले लेंगे और दो इंच मार्जिन ले लेंगे। तो इस तरह से आपको अपने साइज के हिसाब से आर्म होल की गोलाई लेनी है, मोहरी की चौड़ाई लेनी है। मैं यहाँ चौंतीस साइज के लिए बना रही हूँ तो उस हिसाब से बाजू को कट कर रही हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर एक बाजू की जो मार्किंग है कंप्लीट हो गई है और इसी तरह से दूसरा बाजू हम कट कर लेंगे अलग कपड़े पे रख के। यहाँ पे कपड़ा कम था इसकी वजह से मैं एक ही स्लिप कट करके आपको बता रही हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स मेन कपड़े की cutting आपको किस तरह से करनी है इस चीज का आपको ध्यान देना है। देखिए इसका रेडी लेंथ कितना है, साढ़े पंद्रह है और इसका लेंथ है साढ़े सोलह। तो एक इंच आपको लंबाई को कम करना है। तो किस तरह से आप कम करेंगे ना उस चीज को देखिए यहाँ पे इसी चीज़ को आपको समझना है कि लंबाई अगर ज़्यादा है तो उसको कम कैसे करना है। ये बैक पार्ट की कटिंग है। तो सबसे पहले यहाँ से बॉर्डर को हम कट करके निकाल लेंगे। ध्यान रहे बॉर्डर के दोनों साइड आधा आधा इंच आपको कपड़ा छोड़ना है, एकदम एम्ब्रॉयडरी के पास से नहीं कट करना है। तो एक इंच हमारा लंबाई यहाँ पे ज़्यादा हो रहा था ना, तो आप कट करके इसे दोनों साइड से आधा आधा इंच पकड़ के ज्वाइंट कीजिएगा तो ऑटोमेटिक आपका एक इंच लंबाई कम हो जाएगा। और यहाँ पे मैं आपको चेक करके भी दिखा दे रही हूँ कि देखिए ज्वाइंट करने के बाद से ना हमारा लंबाई एकदम परफेक्ट आ जाएगा। तो इसी तरह से आपको ब्लाउज की लंबाई को कम कर ले, कर लेना है। अब आपको चौड़ाई को कैसे कम करना है, गले की चौड़ाई को कम कैसे करना है, देखिए यहाँ पे बीच से आपको कपड़े को फोल्ड करना है, यानी गला का जो एम्ब्रॉयडरी है ना दोनों एक के ऊपर एक आना चाहिए। अब यहाँ से देखिए लाइन को सीधा कर लेंगे। लाइन को सीधा करने के बाद से अब आपको चेक करना है कि गले की चौड़ाई कितनी लेनी है। तो बत्तीस चौंतीस दोनों साइड में आप गले की चौड़ाई तीन इंच ले सकते हैं, अगर हैवी साइज है तो साढ़े तीन लीजिएगा। तो देखिए तीन इंच चौड़ाई के बाद ना डबल में हमारा आधा इंच कपड़ा यहाँ पे बच जा रहा है। तो उसी कपड़े को आपको तिरछे में, जैसे हम ब्लाउज में टेकिंग लगाते हैं ना, तिरछे में आपको स्टिच करना है गले के एम्ब्रॉयडरी से डेढ़ इंच ऊपर तक। देखिए अगर आप सिलाई करते टाइम उसको सिल देंगे दबा के तो फिर उतना आपकी जो गले की चौड़ाई है ना कम हो जाएगी। इसी तरह से गले की चौड़ाई कम की जाती है। जब मैं सिलाई करूंगी तो आप लोग को क्लियर हो जाएगा। देखिए आधा इंच छोड़ते हुए छः इंच शोल्डर की चौड़ाई ले लेंगे। और यहाँ पे देखिए जितना आपको पकड़ के स्टिच करना है उसको छोड़ते हुए तिरछे में आपको गले की साइड से उतना छोड़ देना है, आप देख सकते हैं। और बाकी आधा इंच की दूरी पर ही आप कट कर लें, कोई दिक्कत नहीं है। मेन कपड़े थोड़ा सा बढ़ा के ही हम कट करते हैं। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स बैक पार्ट की जो कटिंग है ना वो हम कर लिए हैं। और यहाँ नीचे की साइड जब हम सिलाई करेंगे ना उस टाइम बॉर्डर को ज्वाइंट करके इसको कंप्लीट कर लेंगे। और जब बॉर्डर ज्वाइंट करेंगे तो बैक पार्ट हमारा एकदम अच्छे से सेट हो जाएगा। बैक पार्ट की कटिंग हो गई है। अब हम फ्रंट पार्ट की कटिंग कैसे करेंगे तो इसका भी प्रोसेस सेम रहेगा, बस आपको बॉर्डर को नहीं कट करना है। यहाँ पे गले को एकदम एक के ऊपर एक को एम्ब्रॉयडरी को सेट करते हुए एकदम बीच से आपको गले को फोल्ड करना है। थोड़ा सा भी तिरछा हो गया ना तो फिर आपका गला अच्छे से नहीं सेट हो पाएगा। फोल्डिंग आपको एकदम बीच से लगानी है। अब देखिए यहाँ पे फोल्डिंग लगाने के बाद से अब सबसे पहले आपको गला का लंबाई लेना है। तो यहाँ से मैं साढ़े छः इंच पे गले की लंबाई ले रही हूँ, क्योंकि छः इंच हमें रेडी गला रखना है तो साढ़े छः इंच पे मार्क कर लेंगे। ऊपर का जो एम्ब्रॉयडरी है कट जाएगा। तीन इंच इसमें भी गले की चौड़ाई लेंगे और तीन इंच चौड़ाई लेने के बाद जो कपड़ा बच रहा है ना उसको देखिए मैं जो मार्क कर रही हूँ बिल्कुल उसी के ऊपर आपको सिलाई लगानी है। सिलाई आपको देखिए एक से डेढ़ इंच ऊपर तक लगानी है, जो एम्ब्रॉयडरी दिया हुआ है ना उससे डेढ़ इंच ऊपर तक लगानी है। चौड़ाई तीन इंच और लंबाई छह इंच रेडी रखना है गले का, आगे के गले का। अब देखिए फ्रेंड्स इसके ऊपर सेट करके रखेंगे प्रिंसेस कट वाले पार्ट को।
तो जितना गला का चौड़ाई एक्स्ट्रा हो रहा है ना, उसको छोड़ते हुए रखेंगे। देखिए यहाँ से मैं थोड़ा सा तिरछा कर दे रही हूँ, तो इसी तरह से आपको भी रखना है। अब यहाँ पे ना बिल्कुल इसके बराबर से मार्क कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आप बिना पैड का ब्लाउज बना रहे हैं, बिना कप का ब्लाउज बना रहे हैं, तो फिर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। थोड़ा सा बढ़ा के भी मेन कपड़े को आप कट कर सकते हैं, बाद में छांट लीजिए। लेकिन यहाँ पे मैं पैडेड ब्लाउज बना रही हूँ, तो उसके लिए ना जितना लंबाई चौड़ाई में अस्तर कट हुआ है ना, सेम उतना आपको मेन कपड़े को भी कट करना है। और यहाँ से princess कट वाले पार्ट को रखिए, एकदम नीचे से बराबर से मिला के रखिए और चारों तरफ से मार्क कर लीजिए, क्योंकि सेम अस्तर के बराबर ही हमारा मेन कपड़ा भी कटना चाहिए, नहीं तो सिलाई करते टाइम आपको प्रॉब्लम होगा अगर आप पैडेड ब्लाउज बना रहे हैं तो। नहीं तो फिर बिना पैड का ब्लाउज बना रहे हैं तो, तो फिर बहुत ही आसान है, आप एकदम अस्तर से थोड़ा सा बढ़ा के भी कट कीजिए, बाद में उसको छांट लीजिए। तो यहाँ से देखिए फ्रेंड्स, मेन कपड़ा और अस्तर दोनों की कटिंग मैंने कर ली है। तो देखिए दोनों का साइड वाला एम्ब्रॉयडरी भी एक के ऊपर एक आना चाहिए। और देखिए एकदम बराबर आपको रख के छांट के देख लेना है। कटिंग यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, बैक और फ्रंट दोनों पल्ले की हो गई है। और अब हम स्लीव को कट करने वाले हैं। तो स्लीव को भी आपको एम्ब्रॉयडरी अगर सेंटर में दिया हुआ है तो एकदम सेंटर से फोल्ड करना है। और यहाँ पे इसको कट कर लेंगे। देखिए साइड में थोड़ा सा कपड़ा हमारा कम पड़ रहा है ना, तो उसको हम बाद में देखिए ज्वाइंट करके सेट कर लेंगे। और यहाँ पे कटिंग कंप्लीट हो गई है, दोनों बाजू की कटिंग और बाकी सारा भी हो गया है। अब हम सिलाई करके आपको बताते हैं। तो सिलाई करने के लिए देखिए फ्रेंड्स, आपको करना क्या है ना, जितना पे मैं मार्क की हूँ ना, गला का तीन इंच चौड़ाई छोड़ के जितना कपड़ा बचा है ना उसको तिरछे में स्टिच करेंगे। और जैसे हम ब्लाउज का टेकिंग लगाते हैं ना, सेम उसी तरह से आपको करना है। और आप देख सकते हैं सिलाई को मैं ना एक से डेढ़ इंच ऊपर की साइड ही उतार दी हूँ। अब आपको क्या करना है, मेन कपड़े के सीधे साइड अस्तर वाले पार्ट को मिला के रखना है। तो यहाँ पे देखिए कटिंग करते टाइम थोड़ा सा हमारा कपड़ा एक्स्ट्रा हो गया है मेन कपड़े में का, तो उसको हम यहाँ से कट करके निकाल लेंगे। एकदम अस्तर के बराबर ही आपका मेन कपड़ा होना चाहिए। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हम ना पिनअप कर लेंगे, एकदम बीच से मिला के ना पिनअप कर लेंगे। आप देख सकते हैं मेन कपड़ा और अस्तर दोनों हमारे एकदम बराबर हैं। और देखिए यहाँ पे पिनअप करने के बाद से ना कभी भी ना लहंगे का ब्लाउज का आपको गला बनाना है ना, तो सीधे साइड अस्तर को रख के पिनअप कर दीजिए और इसे उल्टा कर लीजिए।
और इस तरह से अगर आप स्टिच करेंगे गले को तो जिस तरह से एम्ब्रॉयडरी आपका दिया हुआ है ना, इधर बहुत ही क्लियर दिखता है। और बस एम्ब्रॉयडरी के साइड से आपको सिलाई लगाते जाना है घुमा के, उस तरह से आपका गला ऑटोमेटिक बन जाएगा। तो फ्रेंड्स, बहुत ही इजी प्रोसेस होता है लहंगे का ब्लाउज का गला बनाने का, जो कि मैं आपको बता रही हूँ, आप लोग ट्राई ज़रूर कीजिएगा। पूरे गले में छोटा छोटा कट लगाएंगे और यहाँ से पिन को निकालने के बाद से ना फ्रेंड्स, अस्तर को बाहर के साइड करके कच्ची सिलाई लगाएंगे उसके ऊपर। और अब हम देखिए यहाँ पे अस्तर को उल्टे साइड फोल्ड कर लेंगे। और अस्तर को उल्टे साइड फोल्ड करने के बाद से ना आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, गला का जो शेप है ना बिल्कुल एम्ब्रॉयडरी के हिसाब से ही आया है। तो इस तरह से आपको लहंगे का गला बनाना है। चौड़ाई भी हमारा कम हो गया और लंबाई भी जितना हम चाहते थे उसके हिसाब से हो गया। अब देखिए फ्रेंड्स, इसको उल्टा करेंगे यहाँ से, और आप चाहें तो पहले नीचे की साइड भी princess cut ज्वाइंट कर सकते हैं। यहाँ पे मैं मेन कपड़े में सबसे पहले princess cut ज्वाइंट कर रही हूँ। देखिए, तो अगर एम्ब्रॉयडरी दिया हुआ है ना तो आपको नीचे की साइड से ही ज्वाइंट करना है princess cut, नहीं तो फिर जो एम्ब्रॉयडरी है कमर के पास की ऊपर नीचे हो जाएगी, यानी जो बॉर्डर है ना ऊपर नीचे हो जाएगी। यहाँ पे देखिए कोई भी पार्ट हमारा छोटा बड़ा नहीं हो रहा है princess cut में का, आप देख सकते हैं। और कहीं भी ना क्रीज भी यानी सिकुड़न भी नहीं आया है। अब दूसरे साइड भी ना बॉर्डर को एकदम अच्छे से मिला के सेट करके नीचे से ही सिलाई लगानी है आपको। और इस साइड भी आपको princess cut वाला पार्ट ज्वाइंट कर लेना है। दोनों साइड मेन कपड़े के साथ ज्वाइंट करेंगे। और अब हम अस्तर वाला जो पार्ट है ना उसको भी ज्वाइंट कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, अस्तर वाला पार्ट भी आपको इस तरह से ज्वाइंट करना है ना कि जो इसका मार्जिन है ना वो बीच में आए, बाहर के साइड यानी पीछे के साइड ना दिखे, तो उस हिसाब से आपको कर लेना है। एक साइड हम ज्वाइंट कर लिए, सेम इसी तरह से दूसरे साइड भी आपको ज्वाइंट करना है। तो देखिए दोनों साइड हम ज्वाइंट कर लिए हैं, मेन कपड़ा और अस्तर दोनों में princess cut ज्वाइंट कर लिए हैं। और अब आपको ना कप सेट करने के लिए यहाँ पे मार्किंग करनी है, तो मैं कट यहाँ पे आप जो लगाए हैं वहां पर भी सेट कर सकते हैं, नहीं तो फिर से आप नाप लीजिए। ऊपर से लेकर के ना नौ साढ़े नौ इंच दो सूते पे मैं यहाँ पे कप सेट कर रही हूँ। कितने पे? साढ़े नौ इंच दो सूता पर। और अब देखिए इसको उल्टा कर लेंगे और इस साइड भी उसी निशान, हल्का हल्का निशान दिख रहा है ना, वहां पे डार्क कर लेंगे। अब आपको देखिए कप को लेना है और इस तरह से फोल्ड करके इसका सेंटर पॉइंट निकालना है। देखिए, और उसी सेंटर पर उंगली रख के कप का जो सेंटर है ना और नीचे के साइड जहां हम मार्किंग किए हैं ना, बिल्कुल दोनों को मिला के रखना है और यहाँ से स्टिच कर लेना है।
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं एक साइड में कप लगा ली हूँ और दूसरे साइड भी आपको सेम आइडिया से लगाना है। देखिए इस तरह से फोल्ड करना है और इसका सेंटर मार्किंग निकालना है। सेंटर मार्किंग निकालने के बाद से देखिए अब हम दूसरे साइड भी कप को ज्वाइंट कर लेंगे। यहाँ पे देखिए चौंतीस और बत्तीस दोनों साइज में कप ज्वाइंट करने के बाद से ना बीच में दो इंच का आपका गैप आना चाहिए। इस चीज को भी आपको चेक करना है, नहीं तो फिर कप ज्यादा पास में हो जाएगा तो भी अच्छे से नहीं सेट हो पाएगा पहनने के बाद से। अब आपको क्या करना है ना, कप सेट करने के बाद से अब मेन कपड़ा और अस्तर दोनों को आपस में अच्छे से मिलाते हुए सिलाई लगा लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सिलाई लगाते टाइम ना आपको एक चीज का ध्यान देना है, मेन कपड़ा का जो princess cut का ज्वाइंट है और नीचे का अस्तर का दोनों एक पर आना चाहिए। देखिए यहाँ पर, और princess cut वाला जो ज्वाइंट है ना उसका मार्जिन दोनों भाग में आपको बांट लेना है। अब देखिए चारों तरफ सिलाई लगा लिए हैं और सिलाई लगाने के बाद से अब आपको एकदम बीच से फिर से फोल्ड करना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं एक साइड थोड़ा सा एक्स्ट्रा कपड़ा हो रहा है, तो इस चीज को आपको चेक जरूर करना है। आर्म होल को भी चेक कर लेना है। इसी गलती की वजह से ना किसी एक साइड प्रॉब्लम आता है और एक साइड नहीं आता है, तो फिर आपको बाद में दिक्कत होने लगती है और समझ में नहीं आता है कि प्रॉब्लम कहाँ है। तो कभी भी आपको बीच से फोल्ड करके दोनों भाग को आपस में चेक करके बराबर कर लेना है। अब नीचे के साइड भी ना जो थोड़ा सा ऊपर नीचे कपड़ा दिख रहा है ना उसको हम बराबर कर लेंगे। बराबर करने के बाद से फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे मैं कमर पट्टी ज्वाइंट कर रही हूँ। तो कमर पट्टी आप कॉटन की लें और सीधे साइड से इस पट्टी को हम ज्वाइंट करके उल्टे साइड फोल्ड करते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स पट्टी को ना एक और बार फोल्ड कर लेंगे और यहाँ पे मैं सीधे साइड से ही ना पट्टी के ऊपर सिलाई लगा रही हूँ, क्योंकि देखिए काफ़ी यहाँ पे स्टोन दिया हुआ है, तो उल्टे साइड करके सिलाई लगाने से ना नीडल टूट सकती है। इसकी वजह से फ्रंट पार्ट रेडी हो गया। अब बैक पार्ट को लेंगे और यहाँ पे देखिए जो टेकिन का निशान है ना दोनों साइड का मिला के बॉर्डर को रखेंगे। देखिए यहाँ पे, ताकि टेकिन हमारा जहाँ पे है वहीं पे लगे। और अब देखिए फ्रेंड्स दोनों साइड से आपको आधा आधा इंच पकड़ के स्टिच कर लेना है। तो इस तरह से आप जो बॉर्डर का एम्ब्रॉयडरी है ना बिल्कुल उसको चिपकाते हुए सुई चलाएंगे तो बिल्कुल पता नहीं चलेगा कि यहाँ से ज्वाइंट हुआ है और आपका ब्लाउज का जो लंबाई एक इंच बढ़ रहा था ना वो भी कवर हो जाएगा। यहाँ पे नौखून से प्रेस कीजिए और आप देख सकते हैं बिल्कुल नहीं पता चल रहा है कि कहाँ से ज्वाइंट हम किए हैं। तो इस तरीके को आपको यूज करना है और जो लहंगा का ब्लाउज का लंबाई है उसको कम कर लेना है।
अब देखिए इसको बीच से फोल्ड करेंगे और बीच से फोल्ड करने के बाद से देखिए फिर से तीन इंच हम चौड़ाई को नापेंगे और तीन इंच के बाद जो ज़्यादा चौड़ा कपड़ा बच रहा है ना उसको तिरछे में स्टिच कर लेंगे। तो फिर से आप देखिए मैं कहाँ तक स्टिच कर रही हूँ, गले से एक इंच ऊपर तक आपको स्टिच करना है। और देखिए इसके बीच में कट लगा देना है बैक पार्ट के और नीचे की साइड भी आपको एक कट लगाना है क्योंकि दोनों का सेंटर मार्किंग आपको निकालना है। देखिए ऊपर के साइड जो ज्वाइंट हम पकड़ के लगाए हैं ना वहां पे रख के पिनअप कर लीजिए। देखिए बस आपको ना जो गला का एम्ब्रॉयडरी है ना उस पर ध्यान देना, वो तिरछा नहीं होना चाहिए। चारों तरफ रख के पिनअप कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए फिर से इसको पलटेंगे और जिस तरह से आगे के गले में हम सिलाई लगाए थे ना उसी तरह इसको भी उल्टा करके ही सिलाई लगाएंगे ताकि जो हमारा गला का शेप है ना एकदम अच्छे से आए। अब देखिए इसमें भी जिस तरह से एम्ब्रॉयडरी दिया हुआ ना बिल्कुल उसको चिपकाते हुए मैं चाप घुमा रही हूँ और यहाँ पे जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको कट करके निकाल लेंगे। यहाँ से हम एक चाप कपड़ा छोड़ देंगे बस सिलाई के बाद। पूरे गले में आपको छोटा छोटा कट लगाना है और कट लगाने के बाद से फ्रेंड्स देखिए अस्तर को हम बाहर के साइड करेंगे और यहाँ पे ना इसके ऊपर एक कच्ची सिलाई लगाएंगे। अब देखिए फ्रेंड्स अस्तर को हम उल्टे साइड पलट लिए हैं। पलटने के बाद से फ्रेंड्स देखिए इसके ऊपर से ना फिनिशिंग की सिलाई लगाएंगे और फिनिशिंग की सिलाई लगाने के बाद से अब बैक पार्ट को उल्टा कर लिए हैं। उल्टा करके अस्तर की ऑल राउंड stitching करेंगे, यानी चारों तरफ आपको सिलाई लगानी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स अस्तर को हम मेन कपड़े के साथ सेट कर लिए हैं। और अब आपको करना क्या है ना, अस्तर के बाद जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा दिख रहा है ना मेन कपड़े में का, उसको हमें कट करके निकाल लेना है, क्योंकि मेन कटिंग हम अस्तर के ऊपर ही करते हैं। नीचे से आपको छोड़ देना है थोड़ा सा बॉर्डर। अब इसको एकदम बीच से फोल्ड करेंगे और इसको भी हम चेक करेंगे कि किसी साइड ज़्यादा या कम तो कपड़ा नहीं हो रहा है। देखिए यहाँ पे आर्म होल पर भी एक साइड का थोड़ा सा ज़्यादा है, उसको भी छांट लेंगे। साइड में भी एक साइड का हमारा एक्स्ट्रा दिख रहा है, उसको भी छांट के बराबर कर लेंगे। तो इस चीज़ को आपको ज़रूर चेक करना है लहंगे की ब्लाउज में। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, जब कभी भी आप चैन वाला ब्लाउज बनाए ना तो उसमें आपको इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान देना है कि आपको कमर पट्टी पहले ज्वाइंट करनी है और टक्स यानी टेकिन बाद में लगानी है। वो इसलिए ना कि चैन लगाने के बाद से ना फिटिंग का अगर कोई भी प्रॉब्लम हो ना तो आप टेकिन के जरिए अगर ज़्यादा फिटिंग हो रहा है ब्लाउज तो टेकिन को खोल करके थोड़ा सा लूज भी कर सकते हैं, या फिर आपका ब्लाउज लूज हो रहा है तो टेकिन के पास से दोनों साइड से आधा इंच कपड़ा दबा करके ब्लाउज को फिटिंग भी कर सकते हैं। तो इस चीज़ का आपको विशेष ध्यान देना है कि जब कभी भी चैन वाला ब्लाउज बनाएं तो कमर पट्टी के बाद ही टक्स लगाएंगे।
अब देखिए आगे और पीछे दोनों पल्ले को रेडी करने के बाद से अब यहाँ पे मैं शोल्डर ज्वाइंट कर रही हूँ। तो शोल्डर को आपको अच्छे से मिला के ज्वाइंट कर लेना है और फिर से यहाँ पे आर्म होल को चेक करना है। देखिए नीचे की साइड से बराबर करके रखेंगे और ऊपर की साइड देखिए पीछे के पल्ले में ना आर्म होल थोड़ा सा ज़्यादा हो रहा था, उसको छांट लेंगे। दोनों साइड से आपको चेक करके छांटना है। और देखिए यहाँ पे मैं बाजू को स्टिच कर रही हूँ, तो मेन कपड़े के सीधे साइड अस्तर वाले पार्ट को रखेंगे और नीचे से आधा इंच कपड़ा पकड़ते हुए स्टिच कर लेंगे। यहाँ पे उसको उल्टा करके ना चारों तरफ सिलाई लगा करके छांट लेंगे। इसी तरह से दूसरा बाजू भी यहाँ पे मैं रेडी कर ली हूँ। दोनों बाजू को रेडी करने के बाद से अब यहाँ पे मैं बाजू को ज्वाइंट करने के लिए एक बार आर्म होल को चेक करूंगी, तो यहाँ पे सेम आ रहा है। तो अब आपको देखिए करना क्या है ना, यहाँ से सेंटर से मिला के चेक कर लेना है। और जो बाजू यानी जो आस्तीन आपका आगे की साइड आ रहा है ना, उसमें आधा इंच आपको छांट लेना है यहाँ से, नहीं तो फिर इस कपड़े को आप नहीं छांटेंगे ना तो आगे के जो आर्म होल है ना वहाँ पे झोल आने लगेंगे। तो इस चीज़ को आपको ज़रूर से करना है। अब यहाँ पे देखिए दोनों का सेंटर मिलाते हुए यहाँ से स्टिच कर लेंगे। तो इस तरह से अगर आप बाजू ज्वाइंट करेंगे ना तो किसी भी साइड ज़्यादा या कम होने की चांस बहुत कम रहेंगी। एक साइड का हमारा बाजू ज्वाइंट हो गया है, अब दूसरे साइड का हम बाजू ज्वाइंट करेंगे। दोनों साइड बाजू ज्वाइंट करने के बाद से अब आपको फिटिंग की मार्किंग करनी है। तो देखिए सबसे पहले आपको ना चेस्ट की मार्किंग करनी है। तो सत्रह इंच हम यहाँ पे डबल में लिए हैं क्योंकि चौंतीस साइज चेस्ट है। तो दोनों साइड से आपको बराबर बराबर पे मार्किंग करनी है। कमर की मार्किंग कैसे करनी है, पहले पूरे को हाफ कीजिए, यानी सेंटर में एक निशान बनाइए। अट्ठाईस इंच कमर है तो सात सात इंच दोनों साइड ले लीजिए। इस तरह से देखिए दोनों साइड आपको बराबर में मार्किंग कर लेनी है। मार्किंग करने के बाद से फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे फिटिंग की सिलाई लगाएंगे। तो जिस साइड आपको चैन लगाना है ना उस साइड आपको फिटिंग की मार्किंग देखिए इस तरह से आर्म होल से दो इंच नीचे तक ही करनी है, ज़्यादा नीचे तक नहीं करनी है। तो यहाँ पे मैं मिला के रख रही हूँ ना, और आर्म होल के दो इंच नीचे तक इसे स्टिच करूंगी और यहाँ पे टक कर लूंगी। फिर से एक और सिलाई आप लगा लीजिए, नहीं तो फिर बाजू आपका कसा या लूज होगा तो दिक्कत होगा बाद में। और उस सिलाई को ला करके इसमें मिला लेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स जितना हमारा कमर का मार्किंग हुआ था उतना फोल्ड करके अच्छे से नाखून से प्रेस कर लेंगे और यहाँ पे चैन खोलेंगे। तो चैन खोलने के बाद से ऊपर के साइड आना चाहिए, इस तरह से आपको सेट करना है। और यहाँ पे थोड़ा सा चैन को मैं बाहर के साइड निकाल के सेट कर रही हूँ। चैन आपका ज़्यादा नहीं दिखना चाहिए, चैन के ऊपर से आपका कपड़ा एक दो पॉइंट बाहर के साइड आना चाहिए।
तो अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ना चैन को फिर से बंद कर लेंगे और यहाँ पे बिल्कुल जैसे सूट का नेफा बनता है, चाप बनता है ना, उसी तरह से चार कोर में यहाँ पे कर लेंगे। अब दूसरे साइड भी जितना कमर का मार्किंग उस साइड जितना फोल्ड किए थे ना, दूसरे साइड भी उतना ही फोल्ड कर लेंगे। देखिए यहाँ से बिल्कुल सीधे में आपको फोल्ड कर लेना है और दोनों साइड से एक एक पॉइंट कपड़ा चढ़ा हुआ होना चाहिए, चैन ज़्यादा नहीं दिखना चाहिए। देखिए इस तरह से चैन को पूरा बंद कर लेंगे नीचे तक और यहाँ से स्टिच करेंगे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं किस तरह से मैं चैन अटैच की हूँ। यहाँ पे थोड़ा सा कपड़ा मोटा पड़ रहा है, इसकी वजह से प्रॉब्लम हो रहा है। तो देखिए यहाँ पे ना पूरे लास्ट तक मैं दूसरे साइड भी चैन अटैच कर ली हूँ और इसको उल्टा करके ना जो इसका एक्स्ट्रा पार्ट है ना इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे, देखिए, ताकि बाद में निकले ना। अब देखिए फिर से इस साइड भी हम सिलाई लगाएंगे। तो आपको दो तीन बार रिपीट करके यहाँ पे सेट करना है कि बाद में चैन निकले ना। तो आपके पास दो ऑप्शन है, यहाँ से इसको कट करके निकाल भी सकते हैं या फिर इसे फोल्ड करके ना यहाँ पे अच्छे से क्लीन से कट कर लेना है। नहीं तो फिर जो एक्स्ट्रा पार्ट आपको दिख रहा है ना उसको ये देखिए ज़्यादा अगर हो तो उसको कट कर लेना है और यहाँ पे आधा इंच छोड़ते हुए उसको ऊपर की साइड फोल्ड करके ना टक कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, अब दूसरे साइड हम फिटिंग की सिलाई लगा लेंगे चैन लगाने के बाद से, और इस साइड फिटिंग करने के बाद से हमारा ब्लाउज कंप्लीट हो जाएगा। अगर लहंगा का कमर कैसे कम करना है उस चीज़ को आपको देखना है तो आई बटन पे आपको वीडियो मिल जाएगा, नहीं तो फिर डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगी। लहंगा का कमर कम करने का बहुत ही अच्छा तरीका मैंने बताया है, तो उसे भी जाके आप जरूर देखिएगा। फाइनल लुक आप देख सकते हैं, पहनने के बाद से बहुत ही अच्छा फिटिंग आ रहा है। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन कर दें। सिलाई से जुड़ी किसी भी चीज़ देखने के लिए मुझे कमेंट ज़रूर करें, मैं बहुत ही जल्दी रिप्लाई देने की कोशिश करूँगी।